नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं LiveCities. देखिए, एक बात आपको बताऊं, Patna हाईकोर्ट ने पिछले दिनों एक टिप्पणी की एक बहस के दौरान और कहा कि दो लोगों की कमाई, मतलब दो ऐसे प्रोफेशन हैं जिनकी कमाई का आप पता उनके इनकम टैक्स रिटर्न से नहीं जान सकते। और ये दो प्रोफेशन हैं डॉक्टर्स और लॉयर्स, वकील। वकील किस कदर छप्पर फाड़ कमाई कर रहे हैं आजकल, आप कल्पना नहीं कर सकते। बस आपके भीतर टैलेंट होना चाहिए, आपके भीतर कानून का ज्ञान होना चाहिए। वो जमाना चला गया जब कहते हैं कि वकील बहुत मुफलिसी में जीते। यदि आपके भीतर मुकदमा लड़ने की क्षमता है और मुकदमा लड़ना और जीतना आप जानते हैं तो आप पैसा इतना कमा सकते हैं कि पूछिए मत। और हमारे साथ हैं Abhishek Gunjan जी। Abhishek Gunjan जी वकील ही तैयार करते हैं, पहले स्वयं वकील बने और देश के नामी सुब्रमण्यम स्वामी के साथ इन्होंने बहुत कुछ सीखा और साथ में सलमान खुर्शीद से भी गुण प्राप्त किया। तो Abhishek Gunjan जी Patna में चलाते हैं Law Prep Tutorial और Law Prep Tutorial एक ऐसा संस्थान Bihar में एक पहचान बन गया है, जिनके पास नोटरडेम के बच्चे आ रहे हैं, सेंट माइकल के बच्चे आ रहे हैं, डीपीएस के बच्चे आ रहे हैं, मुझे वकील बनना है।
जी।
देखिए, पहले लोग मजबूरी में वकील बनते थे, लेकिन आज की तारीख में यह एक बहुत स्ट्रांग कैरियर हो गया है। सबसे पहले अभिषेक जी, हम कैरियर की ही बात कर लें, फिर आप कैसे बनाते हैं इस पर हम आते हैं। कैरियर क्या है
आज के डेट में कैरियर ऑप्शन जो है वो अनलिमिटेड हो चुकी है लॉ करके। एक पहले एक धारणा थी लोगों में कि वकील वही बनते हैं जिनसे कुछ नहीं होता, लेकिन आज के डेट में ये बहुत ही लुक्रेटिव कैरियर ऑप्शंस के साथ आया है।
हाँ।
जैसे सबसे ज्यादा जो बच्चे आज के डेट में मूव कर रहे हैं वो लॉ फर्म्स में जा रहे हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर में जा रहे हैं, क्योंकि वहाँ हाई पे पैकेज है। सभी जगह मिनिमम अगर नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी से बच्चे आज के डेट में निकलते हैं तो उन्हें 12 से 14 लाख सालाना का पैकेज डे वन को मिल जाता है। उसके बाद बच्चे इवन जो एडवोकेसी, जो आपने बहुत अभी बोला कि जिसकी इनकम टैक्स भी कैलकुलेट इनकम टैक्स भी नहीं निकाला जा सकता है, टैक्स क्या पे करते हैं।
हम्म
एडवोकेसी एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है जो बच्चे मैक्सिमम नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी से निकले हुए आज की डेट में हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में आपको दिखेंगे। बैंकिंग सेक्टर में as a specialist officer legal, एक हम लोन भी लेने जाते हैं, भले हम ब्रांच मैनेजर से मिलते हैं, लेकिन वो लोन लीगल टीम के पास जाती है पूरी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए।
जी।
तो जब तक वो अप्रूव नहीं करते लोन हमारा आपका सैंक्शन नहीं होता है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है, आप जितने भी पीएसयूज जान रहे हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, भेल, गेल, सेल, ओएनजीसी, सभी में एज अ लीगल ऑफिसर आज के डेट में हम ज्वाइन कर सकते हैं।
हम्म।
तो ये डिफरेंट कैरियर अपॉर्चुनिटीज है जो आज के डेट में लोगों के लिए, बच्चों के लिए खुला हुआ है।
देखिए अभिषेक जी, मैं तो सुनता ही रहता हूँ कि कपिल सिब्बल बस कोर्ट में खड़े होने का पच्चीस लाख रुपए लेते हैं, मुकुल रोहतगी, महेश जेठमलानी, और जिस ऑप्शन की हम बात कर रहे हैं कैरियर ऑप्शन की, अभी हमने सुना सुप्रीम कोर्ट के नए चीफ जस्टिस ने कहा कि देखिए अब एक ऐसी व्यवस्था बहाल करनी होगी कि जो सीनियर्स हैं वो अपने जूनियर को भी एक पगार दें ताकि वे मन से काम करें।
जी। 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 जी, आज के डेट में मैं तो कह रहा हूं कि एक सीनियर्स के पास 50-50 जूनियर्स का टीम है और बहुत हद तक पगार अब मिलना स्टार्ट भी हो गया है, क्योंकि सारे यंग डायनामिक लोग आ रहे हैं।
जी। हम्म। हम्म हम्म।
मैं भी जैसे सुब्रमण्यम स्वामी सर के साथ था तो पगार तो जरूर कुछ ना कुछ हमें भी मिलती ही थी।
पहला पगार और पहला प्यार, ये बड़ा महत्वपूर्ण होता है।
बहुत एक गुरु का आशीर्वाद तो सभी के साथ होना बहुत जरूरी है और आज मैं यहाँ पे जो भी हूँ तो उनके बदौलत हूँ।
जी हाँ। लेकिन आपने Bihar में तो पढ़ाना ही शुरू कर दिया। देखिए Bihar के बारे में मैं समझता हूं कि Bihar में लोग क्लैट, पहले तो लोग क्लैट समझते ही नहीं थे, क्लैट को कैट समझते थे। आपकी पृष्ठभूमि क्या रही कि आप ये Law Prep Tutorial खोल कर आ गए और कैसे इसकी शुरुआत हुई और क्या सफर है आपका?
देखा जाए मैं एक छोटे से शहर मुजफ्फरपुर से ताल्लुक रखता हूँ,
मुजफ्फरपुर को छोटा शहर क्यों कहते हैं? Bihar का दूसरा बड़ा शहर है।
मतलब दूसरा बड़ा शहर है।
जी।
लेकिन जब मैं अपनी प्रिपरेशन का जर्नी जब मैं कर रहा था, तेरह की बात है, कॉलेज जाने से पहले, तो पिताजी को मैं बोला कि मुझे लॉ करना है, तो पिताजी तैयार नहीं हुए लॉ कराने के लिए, क्योंकि वो एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की हालात को देखा करते थे।
जी।
लेकिन उन्होंने बोला कि कुछ प्रबुद्ध जनों से जो पढ़े लिखे लोग हैं उनके पास मैं ले चलता हूं, आपको मिलवाता हूं, अगर वो एग्री हो गया तब आप। तो मैं उन लोगों के पास जब गया, जो अभी आपने बोला क्लैट को कैट, सेम ऐसा ही जवाब उनसे मिला था कि कैट करना है।
हम्म।
तो मैं समझा जब इन्हें पता ही नहीं है कि क्लैट भी कोई चीज है तो इनसे क्या बात की जाए।
हम्म।
फिर मैं गूगल कर कर के हेल्प ले लेके खुद से पढ़ाई किया, क्योंकि कोई भी इंस्टीट्यूट गूगल के हेल्प से कोई भी इंस्टीट्यूट नहीं हुआ करती थी जो ढंग से बता सके।
गूगल के हेल्प से। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म।
तो सेल्फ स्टडी करके हमने पढ़ाई की और अचीव किया जो भी हमें अचीव करना था। और उसी टाइम हमने सोच लिया था कि अपने Bihar में कुछ ऐसा डेवलपमेंट लाना है जो हर एक घर का बच्चा इस सेक्टर में जा सके।
जी।
और इसी में मैं निकल चुका हूं कि आज हर एक घर का बच्चा, पूरे Bihar के बच्चे आज हमारे Law Prep में आ रहे हैं।
नहीं, Law Prep Tutorial की शुरुआत Bihar में कहां से और कब हुई?
Bihar में शुरुआत 2019 में एक छोटे से ब्रांच मुजफ्फरपुर में हमने ओपन किया।
जी। लेकिन जयपुर में भी पहले।
2001 में जयपुर, सबसे Bihar के बाहर जयपुर में 2001 से ही चल रहा है और जी पढ़ाई के पहले से।
जी। मतलब आपकी पढ़ाई के पहले से। हाँ।
लेकिन हम Law Prep के कनेक्ट में आए, स्वामी सर के यहाँ ही 18 में कनेक्ट में आए और आज के डेट में मैं Bihar पूरा
जी।
हम्म।
इंडिया में साथ हूँ सब सर के साथ, सागर जी हमारे जो फाउंडर हैं।
हम्म।
और मैं बताऊं कि ये जो अलग जगाना था, मैं अभी रिसेंटली पिछले तीन महीने में सौ प्लस सेमिनार लिया है पूरे Bihar में, हर पूरे Bihar में।
पूरे Bihar में। अच्छा।
आप नालंदा से स्टार्ट करें, नवादा जाएं, हर जगह अगर आप जाएंगे तो मैं हर जगह जाकर के सेमिनार हर स्कूल में लिया है। तो वहां मैं फील किया कि बच्चे को आइडिया ही नहीं कि क्लैट भी उनके पास एक अपॉर्चुनिटी है, उन्हें बस आइडिया है इंजीनियरिंग और मेडिकल का।
जबकि Bihar में जो भी बच्चे हैं या लड़के हैं, जिरह करना तो इतना जानते हैं, और यदि जिरह, यदि आप रास्ता उन्हें दिखा दें,
एकदम उनको जिरा करने में तो एक्सपर्ट है, क्योंकि सबके खून में ने, नेता वाली खून तो पूरे Bihar के हर आदमी के खून में।
जी बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ,
तो मैंने जब पांच पांच सौ बच्चे का सेमिनार ले रहा था तो उसमें जब क्लैट के बारे में तो पांच लोग, लेकिन जब उनको कैरियर अपॉर्चुनिटीज के बारे में, तो जब सेमिनार एंड होता था तो मेरे पास सैकड़ों सवालों के साथ बच्चे रहते थे।
हम्म
तो ये सबसे ज्यादा अभी हमारे Bihar में जरूरत है कि Patna के बच्चे बहुत अवेयर है आज के डेट में। आपने जो बड़े स्कूल का नाम बताया नॉटरडेम, हर स्कूल के बच्चे हमारे यहाँ, लेकिन छोटे शहरों में हर किसी को, पेरेंट्स को समझना होगा, जो आपके चैनल के माध्यम से मैं बताना चाह रहा हूं कि लॉ सिर्फ वकालत ही नहीं है, लॉ सिर्फ जुडिशियरी ही नहीं है।
जी, हम्म,
लॉ में अगर बच्चा आपका चाहे तो फॉरेन भी जा सकता है मास्टर्स करने, एलएलबी करने के बाद एक करोड़ का आराम से पैकेज पा सकता है।
एक करोड़ रुपए का पैकेज भी पा सकता है जी।
आज के टॉप लॉ फर्म्स के अगर पार्टनर हैं तो उनका पैकेज कोई काउंट नहीं कर सकता उनकी क्या पैकेज है।
हम्म हम्म, वो तो मैंने कह ही दिया ना कि इनकम टैक्स रिटर्न से आप नहीं जान सकते हैं।
हाँ हाँ, कोई नहीं जान सकता।
हाँ, अच्छा ये बताइए, Law Prep Tutorial Patna में है कहाँ और कैसे पहुंच सकते हैं वहां?
ये हमारा ईस्ट बोर्डिंग कैनाल रोड में जस्ट बाटा शोरूम के बगल में स्थित है।
हाँ, अच्छा अच्छा, बच्चों का चयन या बच्चों की भर्ती आप जो पढ़ाने के लिए करते हैं, कब से बच्चों को तैयारी शुरू कर देनी चाहिए ताकि वे
क्लास टेंथ के बाद टू ईयर प्रोग्राम में वो स्टार्ट कर सकते हैं, या अगर वो क्लास ट्वेल्थ में है तो वन ईयर कोर्स के साथ वो अपनी पढ़ाई को शुरुआत कर सकते हैं।
जी हम्म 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 हम्म
हमारे यहाँ दो कोर्सेज है, एक टू ईयर प्रोग्राम और एक one year programme. Two year programme foundation programme होता है, जिससे बच्चे को हम लोग बेसिक से स्टार्ट करते हैं।
अच्छा, हम्म हम्म जी,
हम समझते हैं उन्हें कुछ पता ही नहीं है, जीरो, इंग्लिश का ई भी नहीं पता है, हम लोग ऐसे स्टार्ट।
हम्म, चलिए एक असली बात पर आ गए। Bihar के बच्चे, देखिए हमने बात कर ली Saint Michael, Don Bosco, Notre Dame, DPS, इनके बच्चे तो ठीक है अंग्रेजी में, लेकिन जब आप गांव में जा रहे हैं, 500 सेमिनार्स कर रहे हैं, तो उन बच्चों की अंग्रेजी को लेकर
जी, उनकी अंग्रेजी जरूर वीक है।
जी।
मैं जिस भी सेमिनार में गया हूं तो मैं उन्हें बोला हूं कि आप टाइम्स ऑफ इंडिया न्यूज़पेपर, कोई भी इंग्लिश न्यूज़पेपर जो आपको इजिली अवेलेबल हो, वो आप पढ़ना स्टार्ट करते हैं।
हम्म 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 हम्म
जब तक आपका किसी भी प्रोफेशन में जाते हैं, लॉ के आज के डेट में किसी भी प्रोफेशन में, अगर मैं बात करूं सर आपके प्रोफेशन में भी आने के लिए आज के डेट में इंग्लिश की जरूरत है।
बिल्कुल, हम्म
तो उनको Times of India newspaper daily habit बनानी चाहिए। जब तक रीडिंग स्किल अगर आ गई तो वो इंग्लिश कोई बड़ी चीज ही नहीं।
लेकिन बच्चे में जुनून है, अंग्रेजी कमजोर है, उसकी अंग्रेजी कैसे आप ठीक करते हैं?
उसकी अंग्रेजी एकदम बेसिक से उन्हें एक एक पॉइंट, एक एक ग्रामर कैसे पकड़ना है ये पता ही नहीं होता है, ग्रामर को यूज कैसे करना है, पैसेज को एक मिनट में कितने सेंटेंस को कितने वर्ड्स को कवर करना है, ये बच्चों को कोई बताता ही नहीं है।
हाँ। अच्छा। हम्म। हम्म।
ये सारी चीज हम लोग जीरो से स्टार्ट करते हुए और उनको हीरो बनाने तक,
चलिए एबीसीडी से हीरो तक बनाते हैं।
हीरो तक।
कितने पैसे ले रहे हैं आजकल?
फीस बहुत ही कम है, नॉमिनल फीस है, स्कॉलरशिप चलती रहती है।
हाँ। अच्छा।
बच्चे हमारे यहाँ स्कॉलरशिप हमारा अपियर होते हैं।
हम्म।
सबसे पहले हमारा एडमिशन का रूल है, अगर आप स्कॉलरशिप नहीं अपियर करेंगे, आपकी परफॉर्मेंस को नहीं जानेंगे, हम एडमिशन नहीं लेंगे, नहीं लेंगे।
नहीं लेंगे। अच्छा, अब तक जिन बच्चों की उपलब्धि से आप अपने को गौरवान्वित फील करते हैं, कह सकते हैं कि हाँ इन बच्चों का नाम लेना मुझे अपने आप को प्राउड फील कराता है।
मैं एक ही बोलूंगा कि मैंने 2019 में लॉन्च किया और मैंने इस Bihar के धरती को प्रूव किया कि ऑल इंडिया रैंक 2 आद्या सिंह को NLS Bangalore, all India rank 2 मैंने इस Bihar से जी।
हाँ। अच्छा, ऑल इंडिया, अच्छा।
उसके बाद ऑल इंडिया रैंक 9 2020 में गरिमा बंका, जो भागलपुर की बच्ची थी, जो आज एनएलएस में वो भी है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
थर्ड ईयर 2021 में Bihar topper all India rank 48 Rishita Jha, जो नॉट्रेडम जिस स्कूल का आपने नाम लिया, वहां की पढ़ी हुई बच्ची जो हमारे संस्थान की थी, आज वो Bihar टॉपर बन के एनएलएस बैंगलोर में, जिसको ईस्ट ऑफ हार्वर्ड कहा जाता है।
हम्म। स्टॉप है। कितने घंटे पढ़ाते हैं?
पर डे हमारा 4 आवर्स का क्लासेस है जी, और फाउंडेशन के लिए 2 आवर्स की क्लास है।
फोर आवर्स से क्लासेज है। अच्छा, ठीक है। और जिस तरीके से बच्चे सफल हो रहे हैं, उससे आपको लगता है कि ये बच्चे आगे चलकर आपके संस्थान को और आपको और भी ज्यादा गौरवान्वित करेंगे?
जी, हमें पूरा विश्वास है कि ये बच्चे मुझे तो अभी से ही दिखने लगे हैं, ऐसे ऐसे जगह की फोन आ रही है कि सर मैं इंटर्नशिप हमारे इतने सीनियर एडवोकेट्स और ऐसे ऐसी लॉ फर्म्स में, तो मुझे गौरवान्वित महसूस अभी से होने लगी है कि जो बच्चा एनएलएस पहुंच गया, 5 साल बाद उसके हाथ में 15 लाख 17 लाख का पैकेज तो ऐसे ही है, ऐसे ही है।
ऐसे ही है। और यदि कुछ और उसने कर दिया तो पूछिए मत, पूछिए, हाँ, तब तो गुरु दक्षिणा में आपको भी मिलेगा ही मिलेगा।
एक्स्ट्रा एफर्ट लगा दिया तब तो वो 25-30 लाख तक हाँ जरूर मिलेगा, उनका प्यार है वही बहुत है।
चलिए, तो आपने देखा Abhishek Gunjan जी का सफर और Law Prep Tutorial जो Bihar में बच्चों को, मैं बार बार कहता हूं कि Bihar के बच्चों में जिरह की, मैं तो उन स्कूलों से आया हूं जहां बोरा चादर स्कूल था, वहां भी वाद विवाद प्रतियोगिता हुआ करता था, डिबेट कंपटीशन। तो जिस तरीके से कोर्ट में आप एक के खिलाफ बोलते हैं, एक के पक्ष में बोलते हैं, तो Bihar के बच्चों को यदि ठीक से पढ़ा दिया जाए तो पूछिए मत, वे देश के बहुत नामी वकील बन सकते हैं और झोली तो ऐसी भर सकते हैं कि कहना ही नहीं। तो आप जुड़े रहिए LiveCities के साथ। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल LiveCities को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा, और यदि इस वीडियो को आप Facebook पेज के माध्यम से देखें तो पेज को लाइक कीजिएगा, Twitter पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।